इस पार्ट में हम देखते हैं कि पीरिल उनका बहस रोकती है और सबको मीटिंग के लिए बुलाती है। फिर उन दोनों टीम में एक प्रोजेक्ट को लेकर तू तू मैं मैं होने लगती है। तो एंगिन कहता है क्यों ना हम दो प्रोजेक्ट बनाएं, क्लाइंट को जो पसंद आएगा उसी को फाइनल करेंगे। उसकी बात पर सब एग्री होते हैं। सरकान के पापा एदा की आंटी से मिलने आते हैं। उन्हें अपनी गलती के बारे में बताने की कोशिश करते हैं मगर उनकी हिम्मत नहीं होती और वो बता नहीं पाते और वहाँ से चले जाते हैं। ऑफिस में सब अपने अपने प्रोजेक्ट पर ज़ोरों शोरों से काम करने लगते हैं। शाम को सरकान घर आकर अपनी मोम से बात करता है। कहता है मैं एदा को भूलने की कोशिश कर रहा हूँ मगर जब भी पापा को देखता हूँ तो सब याद आ जाता है। मैं अब और उनका चेहरा नहीं देखना चाहता, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ और उन्हें सॉरी कहता है। उसकी मोम दुखी हो जाती है क्योंकि वो घर से बाहर नहीं निकल सकती और ना ही अपने बेटे से मिल सकती है। अगली सुबह एदा कॉलेज जाती है टीचर से बात करने के लिए। घर आकर बताती है कि अब से मैं कॉलेज जाऊंगी, टीचर मान गए हैं, मैंने उन्हें मना लिया। यह सुनकर सब बहुत खुश होते हैं। ऑफिस में सेफी एदा का सारा सामान लाकर उसे दे देता है। ऐसा सरकान ने करने को कहा था। एदा गुस्से से सारा सामान बाहर डस्टबिन में डाल देती है। फिर सब क्लाइंट के पास प्रेजेंटेशन दिखाने जाते हैं। एफे एदा का इंतज़ार कर रहा था मगर सरकान उसे झूठ बोलकर भेज देता है। ना चाहते हुए भी एदा को सरकान के साथ जाना पड़ता है। दोनों रास्ते में लड़ते हुए जाते हैं। फिर एदा क्लाइंट को प्रेजेंटेशन दिखाती है और सरकान भी अपना प्रेजेंटेशन दिखाता है मगर जानबूझकर अच्छे से नहीं करता है ताकि एदा जीत जाए। क्लाइंट को एदा का प्रेजेंटेशन पसंद आता है और उनका डील फाइनल हो जाता है। अगले दिन सब मिलकर कैंपेन पर आते हैं। वहां पर दो टीम बनाया जाता है, सरकान और एफे का टीम। फिर एक कार रेसिंग का गेम खेला जाता है जहां एफे का पार्टनर सेलिन होती है और सरकान का पार्टनर एदा। एदा मना करती है तो सरकान कहता है तुम डर गई क्या? फिर क्या था, कंपटीशन शुरू हो जाता है। एदा और सरकान फिर से लड़ने लगते हैं। सरकान एदा से माफ़ी मांगता है अपनी हर एक गलती के लिए। एदा वहां से चली जाती है। देर हो जाती है मगर एदा वापस नहीं आती तो सब उसे जंगल में ढूंढने लगते हैं। सरकान उसे ढूंढ लेता है।
एदा एक गड्ढे में गिरकर बेहोश हो गई थी। सरकान उसे हॉस्पिटल ले आता है। एदा को होश आता है तो उसे पिछली कुछ बातें याद नहीं थी। एदा सरकान को माय लव कहकर बुला रही थी। तो सरकान डॉक्टर से पूछता है कि इसे क्या हुआ है, ये तो मुझसे नफरत करती है, अब ऐसे कह रही है। तो डॉक्टर कहते हैं उसे शॉक लगा है, कुछ देर बाद ठीक हो जाएगी। बस आज उसे सोने नहीं देना है और ना ही लंबा ट्रैवल करना है। सरकान सबको बता देता है कि एदा ठीक है और उसके साथ है। एदा सरकान से प्यारी प्यारी बातें करने लगती है। उसे अपना ब्रेकअप याद नहीं था। सरकान कहता है काश मैं ये सब सबूत के तौर पर रख पाता। रास्ते में एदा को सब याद आ जाता है तो सरकान पर चिल्लाने लगती है। सरकान कहता है लो आ गई होश में एदा इल्दिस। एदा घर जाने की बात करती है मगर सरकान मना करता है, डॉक्टर ने मना किया है ट्रैवल करने से, नहीं तो तुम्हारी तबीयत ख़राब हो जाएगी। सरकान उसे समझाकर घर ले आता है। दोनों को उस घर में बिताए अपने प्यारे मोमेंट याद आने लगते हैं। दोनों रात भर वहीं रुकते हैं। सुबह सरकान एदा को घर छोड़ देता है। एदा की आंटी कहती हैं सरकान तुमने तो वादा किया था कि तुम एदा का दिल नहीं दुखाओगे, मगर तुमने क्या किया, उसका दिल तोड़ दिया। उसे सुनाकर चली जाती हैं। ऑफिस में सरकान कहता है कि उसे एफे पर भरोसा नहीं है तो एंगिन कहता है इसमें क्या है, तुम तो ऐसे भी किसी पर भरोसा नहीं करते। सरकान समझाता है कि उसने फरीद के शेयर्स खरीदने की कोशिश की, उसका मकसद बिजनेस करने का नहीं है, कुछ और ही है। सरकान उसके बारे में सब पता करने को कहता है। सरकान एदा और एफे को साथ में देखकर जलने लगता है। काम के बहाने से एफे को उसके पास बुला लेता है। सेलिन फरीद से पूछती है कि एफे तुम्हारा शेयर्स खरीदना चाहता है तो फरीद हाँ कहता है। सेलिन कहती है मैं तुम्हारे साथ रहने के लिए अपने सारे शेयर्स बेच दिए और तुमने मुझे शादी के दिन ही छोड़ दिया। अगर तुम्हें शेयर बेचने ही है तो मुझे ही बेच दो। फरीद कहता है तुम एक तीर से दो निशाना लगाना चाहती हो, पर ऐसा नहीं होगा। मुझे भी अब इन सब में मज़ा आने लगा है। आज पीरिल का बर्थडे था तो लैला उसके लिए एक छोटा सा केक लेकर आती है। पीरिल बहुत ही खुश होती है। उसका बर्थडे किसी को भी याद नहीं था, सिर्फ लैला को याद था। आगे फरीद जेरिन से कहता है कि सेलिन और एफे नहीं चाहते कि तुम यहाँ पर काम करो, जेरिन उसे थैंक्स कहती है सब सच सच बताने के लिए। फेरिद कहता है कि तुम्हें एक प्रेजेंटेशन बनाकर दिखाना होगा जिसमें तुम क्या कर सकती हो ये दिखाना, जिससे सब कन्विंस हो जाएं। तो जेरिन हाँ कहती है। सरकान के पापा एंगिन को फ़ोन करते हैं और उन सबको अपने घर पर गेम नाइट के लिए बुलाते हैं। ऐसे तो सरकान उनसे बात नहीं करेगा, इसलिए एंगिन से हेल्प मांगते हैं। एंगिन कहता है सरकान को लाना मुश्किल है मगर मैं कोशिश करता हूँ। एंगिन फेरिद से गेम नाइट पर चलने के लिए पूछता है तो फेरिद हाँ कहता है। पिरिल उनकी बात सुनती है और समझ लेती है कि एंगिन उसके बर्थडे के बारे में बात कर रहा है। यह देखकर पिरिल बहुत खुश होती है। फिर एंगिन सरकान को मनाने आता है मगर सरकान कहता है मुझे काम है, वैसे भी मैं अपने पापा से बात नहीं करना चाहता। एंगिन कैसे ना कैसे करके सरकान को मना ही लेता है। शाम को एफे एदा को घर छोड़ने आता है। उनकी आंटी उनका आधा दुकान रेंट पर दे रही थी क्योंकि उन पर बहुत कर्जा हो गया था, उसे कम करने के लिए आधा दुकान रेंट पर लगा रही थी। तो एदा कहती है कोई और तरीका नहीं है क्या? आंटी कहती है मैंने सब देख लिया, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है, तुम चिंता मत करो, मैं सब ठीक कर दूंगी। रात बहुत हो गई थी, एंगिन का कोई पता नहीं था तो पिरिल सब लड़कियों को बुलाकर पार्टी करने का सोचती है और एदा को फ़ोन करके अपने बर्थडे पार्टी पर बुलाती है। एदा के दोस्त भी उसके साथ जाने का कहते हैं। एर्दम भी ऑफिस में ही था तो उसे भी अपने पार्टी पर बुला लेती है। फिर सब गर्ल्स बर्थडे पार्टी पर आ जाते हैं। फिर पिरिल एक गाना गाती है और सब डांस करने लगते हैं। इधर सारे बॉयज़ भी अपना गेम नाइट एंजॉय कर रहे थे। गेम के बाद एंगिन पिरिल को वीडियो कॉल करता है, देखता है कि आज तो पिरिल का बर्थडे है और वह भूल गया है। पिरिल उसे खूब सुनाती है, तुम्हें मेरा बर्थडे भी याद नहीं, मैं तुम्हारे लिए दिन भर इंतज़ार कर रही थी और तुम वहाँ पर गेम खेल रहे हो, कहकर फ़ोन काट देती है। एर्दम भी फीफी को इम्प्रेस करने के लिए अच्छे से रेडी होकर आता है और उसके लिए एक गाना गाता है। इधर एंगिन परेशान हो रहा था, उसे पिरिल का बर्थडे याद नहीं रहा। फिर सब बॉयज़ मिलकर पार्टी पर आ जाते हैं। एंगिन तो पिरिल के पास आने से डर रहा था मगर सब उसे अंदर ले आते हैं। एंगिन पिरिल से माफ़ी मांगता है, पिरिल भी उसे माफ़ कर देती है। एदा ने थोड़ी पी ली थी, वह स्टेज पर जाकर गाना गाने लगती है। सरकान भी वहां आ जाता है और उसे देखने लगता है। सरकान एदा को नशे में देखकर उसे घर छोड़ने की बात कहता है मगर एदा मना कर देती है। अगले दिन सबका बुरा हाल था, कल रात का नशा अभी तक नहीं उतरा था। इधर ऑफिस में भी सबका वही हाल था, सब सो रहे थे।
एफे सरकान से बात करता है, उसे बताता है कि एदा की फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, उन्होंने अपनी आधी दुकान रेंट पर लगा दी है। यह सुनकर सरकान अपने किसी दोस्त को फ़ोन करता है और उन्हें एदा की आंटी के फ्लावर शॉप से फ्लावर खरीदने की बात करता है तो उसकी दोस्त भी मान जाती है और उसकी आंटी को फ़ोन करके फ्लावर की ऑर्डर देती है। एदा की आंटी भी अच्छे क्लाइंट को पाकर बहुत खुश होती है। लड़कियों को बताती है कि उसे एक अच्छा क्लाइंट मिला है। तो एदा को लगता है कि एफे ने उनकी बात सुनी थी तो उसी ने ही हेल्प किया होगा। ऑफिस में एंगिन ने एफे के बारे में सब पता कर लिया था। एफे बचपन से ही पढ़ाई में बहुत अच्छा है, मगर एक बात थोड़ी अजीब है, कॉलेज में उसे कहीं से इतना पैसा मिल गया कि उसने अपनी कंपनी खड़ी कर दी, अब वह अकेला मालिक है। सरकान कहता है तो इसका कोई सीक्रेट पार्टनर है, इसलिए मुझे उस पर शक हो रहा है। उसने हमें ही क्यों चुना, हमें कुछ करना होगा उसे भगाने के लिए। एदा ऑफिस आती है और एफे को thanks कहती है क्लाइंट के लिए। एफे उसे मना करने लगता है कि उसने उसकी हेल्प नहीं की, मगर सरकान उसे रोक देता है। सरकान की मोम एदा को फ़ोन करके कॉफ़ी पर बुलाती है। पहले तो एदा मना करती है, मगर उसकी मोम को घर से बाहर निकलने में उसकी मदद चाहिए थी, इसलिए वह मान जाती है। फिर जेरिन सबको अपना प्रेजेंटेशन दिखाती है, सबको उसका काम पसंद आता है और उसे आगे कंटिन्यू करने का कहते हैं। सरकान को एदा के घर आने की बात पता चलती है तो वह अपने मोम पर गुस्सा करने लगता है। एदा भी उनकी बात सुन लेती है। सरकान कहता है कि आपने एदा को क्यों बुलाया?
मोम कहती हैं कि मैंने तो उसे बस बात करने के लिए बुलाया था। अगर एदा तुम्हारे ब्रेकअप करने की वजह जानती तो ये सब होता ही नहीं। सरकान कहता है मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अब हम अलग हो गए हैं, अब से आप उसे परेशान मत कीजिए। उसके जाने के बाद एदा उनसे ब्रेकअप की वजह पूछती है तो उसकी मोम झूठ कह देती है। हमने उसे मना किया कि एदा तुम्हारे लिए ठीक नहीं है और वो मान गया। एदा कहती है आपने मना किया और वो मान गया, अच्छा ठीक है, आपको आपकी पसंद की बहू मिल जाए, कहकर चली जाती है। यहीं पर हमारा ये पार्ट एंड होता है। मिलते हैं अगले पार्ट पर। Thanks for watching.